Hello friends, Welcome to Phonefix HYD Youtube Channel Friends, हमारे पास एक phone है Redmi 7A जिसका EMMC जो के dead हो चुका है एक phone markets आया है जिसके अंदर EMMC निकला हुआ MMMC है यह नहीं इसके अंदर और यह MMC इसके अंदर change कैसे करना है इसके लिए हमारे पास repair करना है तो मैं आपको यहां पर दिखा देता हूँ जैसे कि एक फोन पुरा खुला हुआ है यह हमारे एक Redmi 7A का मॉडल है और यहां पर आप देख सकते हैं इसका और किसी ने इसके अंदर इसका इसका निकाल खि दिया है जिसके अंदरती है इसका डेड होगा को बना रहा रहा है तो हमने इसका हंपिडिबल ए बदूक है ले चुके हम अारणी है में आपको यहांपने बता चिता हूँ सायंसंग eingesकां कॉमपीटिवला लए लिया है जो पिर बड़ एक सामसंग eingesकां की इा कॉंपूटिवल ले लिया एया है जिस्पे अब देख सकते तो यहां पर मैं अगांगे जो किय inferize क स्टोरेज है और Shelby ax Gardens a means fan को दिखे लेल एद और यह सब कुछ में आपको दिखा यहां मैं अलड़ी कॉंपिटेबर ले लिए हुई है तो मैं आपको फिर भी इस पर एक स्क्राइच करके दिखा लेता हूं कि आपको बिठाने के बाद भी मैं आपको बता देंगा प्रूफली वहां पर देओ एक बढ़ फिक है इसके यहां पर एक मार्क कर देता हूं जैसे क तो यह MMC मैं आपको पोग्रामिंग करके दिखाऊंगा लाइब किस तरह करते है इसका फोन और साथी साथ इसके अंदर यह MMC चेंज के साथ डियूल सीकूरिटी भी रिपेर करके दिखाऊंगा जो के कोई मार्किट में इसका कोई नहीं कर पाया है और यह हमारे पास फर्स्ट है यूटूब पे जो के इसका डियूल सीकूरिटी हम इसको रिपेर कर सकते हैं लेकिन इसका जो प्रोसेस होगा वह हम नहीं बताएंगे dual security का किस तरह repair करते हैं यह सिर्फ हमारे student की लिए होता है जो हम यहाँ पर बता देते हैं तो अगर आपको सीखना है तो अभी हमारे institute को join करिए phone fix HID जो नीचे दिएगे number है आप उस पर call करके इसकी information ले सकते हैं institute के बारे में तो आपको बैसे यहाँ पर पूरा solution नहीं बता हूँ आप जो के हमारा फूरा full solution हम student को देते हैं तो start करते हैं यहाँ पर MMC में तो जैसे कि यह MMC मैं आपको देख सकते हैं इसको मैं identify कर लेता हूं यहाँ आप आप सबसे पहले आपको यहाँ पर मैं बॉक्स में बताता हूं कि यह MMC में क्या क्या है इसमें और यह आर्पीम्ब इसका clean किया हूँ है कि तो जैसे कि यहाँ पर हमारे MMC टेक हो चुकी है और यहाँ पर देख सकते हैं आर्पीम्ब चारेंबी का साइज है और इसका authentication की not yet program मतलब इसका आर्पीम्ब अलड़ी क्लिन है और यह MMC पूरा ब्लैंक हो पुरी-पुरी ब्लैंक है तो इसके अंदर सिंपली हमें यहाँ पर कुछ तो जहाँ पर देख सकते हैं और इसका यह बूट कॉन्फिगरशन रिपार कर लिया अब यहाँ पर देख सकते हैं पार्टिशन कॉन्फिगरेशन देसे कीछ Si जिए जीरे विकाँ का दिखा है प्ड़क्स Crist तो सबसे पहले एमेमसी उठा लेंगे हैं अच्छी तो नहां पर एमेमसी लगा लेंगे हैं तो आप देख सकते हैं मैं वहीं एमेमसी लगा रहा हों जो यहां पे मैंने मार किया हुआ है टी नाम से और यहां पे कोई वीडियो की नहीं किया हुआ है जो कि आप देख सकते हैं, अभी क्ली चेह देख लगा है, इसके लिए मैंने यहां पर मार्क किया है कि आपको कि यकिन आ जाए कि यहां पर यह इम-म-ैम की कोई और लगा रहे है वह रहे है same to same, तो पहले मैं आपको मार करके फिर आपको इसका मैंने आर्पिम भी दिखाया है कि इसके अंदर क्लीन है या प्रोग्राम है तो अब यहां पे हम इसको फिक्स कर देंगे अब उससे पहले क्या है एक सीप्यों के अंदर कुछ मोडिफिकेशन रहता है मैं जिसका सिस्टम हैस बिन डिस्टोइड का एरर आता है वह और इडि मैं कर चुका हूं उसका काम मैं सिंप्ली आगे आपको बताना चाहरा हूं कि यह आगे का काम पूरा नेक्स्ट क्या करना है तो जो सीप्यों के अंदर मोडिफिकेशन होता है वो भी हम इस वीडियो में नहीं बताएंगे आपको इसके लिए हमारे फोन फिक्स इंस्टिटूट को जॉइन करना होगा तो यहां पर हमारी लग गई है और थोड़ा सा बोट को हम यहां पर पूल होने देंगे उसके बाद इसको हम फोल्डर पर लगा के इसके डिस्प्ले में लगाएंगे और इसके बाद उसको हम योजबी से फ्लैशिंग करेंगे तो सबसे पहले हम इसके अंदर इंग रूम क्योंकि हमें इसका security repair वगरा करना है और उसके बाद उसका dual network कैसे repair करेंगे without any register remove, इसके अंदर कोई भी register dual security के लिए हम कोई भी register का काम नहीं करने वाले हैं, यहां पर हमारे पास file modification है और वो file हम सिर्व हमारे student को देते हैं, तो यह सारे चीज़े मैं आपको बताऊंगा कैसे क पर नहीं तो थोड़ा सा बोड़ यहां पर cool करेंगे हैं, आप आप हमारा phone यहां पर लगा लेंगे है, उसके बाद अब यह फोन पर लगा लेंगे है, उसके बाद अब यह directly port बनाएगा, क्योंकि इसके अंदर कोई भी firmware नहीं है, यह पूरी blank EMC है, तो इसके लिए इसके अंदर कोई firmware नहीं है, अब इसको हम directly flash करेंगे, योज़ भी से, जो के हमारा UMT से हम कर लेंगे इसको, तो UMT का QCifier tool open कर लेंगे, तो जैसे कि यहाँ पर हमारा QCifier 8.3 वाला version open हो गया है, और यहाँ पर device manager भी मैं open कर लेता हूँ, और यहाँ पर आपको चेक कर वाता हूँ, कि यह port बना रहा है या नहीं बना रहा है directly, तो यहाँ पर हमारा device manager भी open हो गया है, और जैसे कि यहाँ पर मैं phone को connect कर रहा हूँ, तो मेरा यहाँ पर directly port बना रहा है अब देख सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर कोई program किया हूँ नहीं है, तो यहाँ पर हमारा directly port बनाएगा, अब इसके अंदर next हम यह करेंगे, जो इसका ENG ROM होता है, वो ENG से हम पहले इसको flash कर लेते हैं, और इसका ENG ROM मेरा already मैं यहाँ पर extract करके रखा हूँ, तो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, MIFLASH में हमारी, जो Redmi 7A की file है, ENG ROM, अब देख सकते हैं, 7A ENG, पाइन, जो हमारा पाइन नमबर से आता है, इसका, यह extract करके हमने already रखा हुआ यहाँ पर, तो यह file से हम इसको सबसे पहले flash कर लेंगे, तो flashing करन है, और उसके बाद, हम यहाँ पर इसको flashing स्टार्ट कर लेंगे, तो जैसे कि यहाँ पर Robogram हमने select कर लिया है, और pen 0 के भी हम यहाँ पर select कर देते हैं, और simply, और यहाँ पर एक बार automatic पर भी हटा के, इसका fire rose का file हम manually देंगे, तो अब यहाँ पर हम इसको start कर लेते हैं, flashing तो जैसे कि यहाँ पर हमारी loader file ले लिया है, और उसके बाद, यहाँ पर skipping auth का जो option आता है, और यह भी उसको bypass कर लिया, okay, अब next यहाँ पर देख सकते है, storage information आएगा आपको mmc का, जैसे कि 64 GB बता रहा है, और हमारी यहाँ पर flashing start हो चुकी है, अब यहाँ पर minimum 5 minute तो लगे जिसमें हमारी फूरी file flash हो जाएगी, उसके बाद हम आपको phone on करके दिखाएंगे, यह किस condition में on हो रहा है, यह हमारा कोई error आ रहा है, जो जो भी हम यहाँ पर check करेंगे live, तो जाने के बाद हमारी website के throw, आप सारा का सारा code से revise कर सकते हैं, उसमें hand skill प्लस circuit की knowledge, दोनों भी diagram प्लस hand skill का दोनों के वीडियो सोते हैं, कैसे line को trace करना है, कैसे fault को find out करना है, कैसे IC को revolve करना है, सब कुछ बताया जाता है, और यहाँ पर हमारा देख सकते हैं, यहाँ प तो यहाँ पर हम देखते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर Redmi का नाम आ चुका है, और इसका system has been destroyed, जो है, वो इसके बाद आ जाता है, लेकिन यहाँ पर वो नहीं आएगा, क्योंकि उसका मैं अलड़ी काम कर चुका हूँ, और यह जो solution है, hidden, यह हम इसलिए वीड देख सकते हैं, आपका Redmi आ गया, उसके बाद यहाँ पर Android नाम से आ रहा है, जो कि हमारा ENG Room में फोन ओन हो रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, simply हमारा ENG Room में ओन हो रहा है, उसके बाद थोड़ा सा वेट करते हैं, तो जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं, हमारा फोन ENG Room में ओन हो चुका है, ठीक है, तो इसके अंदर आईमिया जैसे कि देख सकते हैं, इसका security कुछ भी नहीं होगा इसके अंदर, पूरा clean emergency है, इसके अंदर ना इसका आईमिया है ना कुछ है, अगर आपके पास पूरा अगर होता है, या उसका कोई, इसका आईमिया का security अगर आपके पास backup है, तो आप वो फाइल इसको अंदर restore कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी पूरा ना इमिया है, तो आप ये process नहीं कर सकते हैं, फिर आपको इसके अंदर पूरा new IME number डालना होता है, तो आप देख सकते है यहाँ पर यहाँ पर हिंजी रोम में on हुआ है, और यहाँ पर वो ही हमारी MMC पर फोन चल रहा है, जो कि हमने इसको mark किया था, आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमने बनाया दिये हैं, फ्रदा जूम करके दिखा देता हो, clear करके, ठीक है, तो जैसके यहाँ पर हमारा जो mark है वही MMR MMC है जो RPM भी clean वाला MMC इसके अंदर हमने लगा दिये तो अब यहाँ पर आगे का next इसका जो IMI number का जो security का काम है जैसा कि इसमें अब देख सकते नहीं है तो मैं आपको इसका dual security करके मैं यह वीडियो यहाँ पर थोड़ा security यहाँ पर show कर रहा है अब देख सकते हैं यहाँ पर तो अब इसको हम next normal file जो हमारी होती है MIUI वाली file अब हम इससे इसको flash कर देंगे ठीक है तो flash करने के लिए इसमें को special file डालेंगे नहीं जो हमारी file है उसी को हम flash कर लेंगे यहाँ पर और इसके बाद क्या होता है इसका NV data is corrupted लिखके आ जाएगा बतलब क्यों क्या है अब इसके अंदर dual security हम ने डाल दिये dual security डालने के बाद जब हम इसके अंदर normal file डालते हैं जो हमारी MIUI global file होती है हम उसको डालने के बाद जब phone on होता है आपका recovery में चला जाता है और NV data is corrupted आ जाता है तो उसका भी solution हमारे पास है NV data is corrupted का क्या issue होता है कोई लोग बताती कि register से हो जाता है कोई अलग से बताती कोई file से होता है तो यहाँ पर हमारे पास जो solution है उसमें कोई भी register का modification नहीं है जहाँ पर हमें 100 के डालना है या जिसमें या उसका register निकालना है तो यहाँ पर हमारे पास एक solution है जो उसका हम सिप student को ही बताएंगे तो यहाँ पर मैं आपको अभी normal file से पहले flashing कर लेता हूँ उसके बाद मैं आपको NV data is corrupted का भी बता दूँगा कि यह error आने के बाद कैसे error आता है तो यहाँ पर हम simply flash कर लेंगे जो कि हमारा normal file होता है global version का तो यहाँ पर मैं तो यहाँ पर मैं उसकी flash file आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ उसकी यहाँ पर flash file अउलड़ी हमने extract करके रखिए desktop के है ठीक है इसका जो पाइन वाला वर्जन होता है अब देख सकते है ग्लोबल वर्जन image 2L जो MIY 2L है और android वर्जन इसमें 10 है आप यह फाइल में देख सकते हैं मैं और डेक्स्टाइक करके desktop पे रख लिया हूँ अब simply यही file को हम flash कर लेंगे जैसे हमने भी flash किये थे तो यहां आ जाते हैं और यहां पर हम इसको desktop से फाइल ले लेंगे तो पाइन हमारा जो है कि redmi 7 model है इसके बाद जिसका images और यहां पर program 0 को ले ले लेते हैं इसके बाद यहां पर patch 0 को भी ले लेते हैं और manually इसका firehouse की file हम यहां पर upload कर लेंगे तो simply यहां पर हमने सारे चीज़े कर लिए और यहां पर हम कस्टमाइज में आ जाते हैं और कस्टमाइज में के बाद यहां पर हम चार फाइलों को अंटिक कर लेंगे एक डेव तो यहां पर हमारा फोहर वेटिंग्पार फोन बता रहा है ! मैं यहां पर एडियल मोड में इस पोन को.. यहां पर तो करे हमारा फोट बना लिया है , आप देख सकते हैं ! इस यहां पर फ्लैशिंग होने के लिए तोस पे 15 मिनेटवी लग जाएंगे !! सम टाइम लगेगा इसमें थोड़ा सा वेट करते हैं इसको फ्लैशिंग होने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि यह फोन आउन होगा तो यहां पे इसके अंदर एक एरर आएगा और फोन डिरेक्ली रिकोरी मोड में चला जाएगा तो उसका हमारे पास कोई भी रिजिस्टर का ऐसा नहीं है कि हम यहां पे रिजिस्टर निकाल के बताएंगे इसका हमारे पास कुछ फाइल है जो मोडिफिकेशन करके हमने अलड़ी करके रखे है और यह फाइल हम फ्री में जाइल हमारे स्टुडन को ठीक है ना कि मार्केट में किसी को भी फ्री में नहीं देते 就到 करते है यह फाइल हमारे free में कोई किसी को चीज हम दे नहीं सकते क्योंकि free की value सबी को पता है कि जो चीज free में मिलती है उसकी कोई आवकात नहीं होती free वाली चीज़ की, वो बेकार का काम होता है, ना उससे हम पैसे काम आ सकते है market में पूरा उसका erase हो जाता है पुरा मतलब काम ही बंद हो जाता है तो इसकी लिए मार्किट को हम यहाँ पर डाउन नहीं करेंगे और जिसको सोलेशन चाहिए वह हमारा इस इंस्टूट को जॉइन करेंगे तो हम यह सारे चीज़े उन लोगों को बताएंगे तो यहाँ पर वेट करते हैं सिस्टम की फाइल राइट हो रही है थोड़ा सा फाइम निट्स का इसको टाइम लगेगा थोड़ा सा वीडियो के यहां पर हम स्कीप कर लेते हैं थक देते खाली बोलते यह करो यह करो यह करो कोई भी इंडिया के अंदर इंस्टूट चालू फोन नहीं देता आइफोन पर क तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर हमारी फ्लैशिंग कंप्लिट हो चुकी है ठीक है जो कि हमारी यहां पर ग्लोबल इमेज की फाइल दिख रही है अब की वर्जन टूएल लेटेस वर्जन फाइल से हमने इसको फ्लैश कर दिये अब एक बार यहां पर हम सिंपली फ है मैं यहां युए टोवेल बर जazon है इसका अब इसके बाद देखते हैं सीजिफ इसका फोन जो कंडिशन है यह डारिक्त तो जिससे कि यहां पर हमने फोन ओन कर लिए अब चेक करेंगे यहां पर अगर आता है यह नहीं आता है अगर आ जाए तो मैं इसको सॉल्फ करके बताऊंगा एक फाइल है हमारे पास जिससे हम उसका रिपेर कर सकते है डियोल सीकुरिटी बीना रिजिस्टर निकाले लेकिन यहां पर देखते हैं कि यह ओन होता है या रिकोरी में चले जाके अन्वी डाटे स्करप्टेट का एरह रहाता है तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर फोन रिबूट हो चुका है ठीक है इसकी लिए तो यह वापस से रिबूट हो चुका है अब यह बार बार रिबूट होते रहेगा क्योंकि इसके अंदर डियोलाई में डाले डियोलाई में डालने के वज़े से इसका एन्वी डाटा इस करप्टेट का इश्यू आ जाता है जो कि यह रिकोरी मोड में चला जा रहा है तो म यह से लोगो आया तो आप देख सकते हैं यहां पर यह एक लोगो जो चार्जिंग का प्लग का बता रहा है यह लोगो हमारा रिकोरी मोड वाला बैटरी डाउन उनिक के वज़े से यह आपको रिकोरी मोड का नहीं बता था जिसमें अन्वी डाटा इस करप्टेट का आता अप्शन ठीक है तो यहां पर यह लोगो आपको इस तरह से शो करेगा एक बार मैं बैटरी निकाल के फिर से इंसर्ट करके वापसे फिर से ओन करके दिखाता हूं कि हो सकता है कि आपको यह रिकोरी मोड बता दे यह बैटरी डाउन होने के कारण यह लोगो पे अटक जाता है और चार्जिंग लोगो दिखा देता है तो एक बार देखते हैं बिना चार्जिंग के मैं यहां पर चेक कर लेता हूं तो आप देख सकते हैं यहां पर आपको अन्वी डाटा इस करप्टेट लिखके आ रहा है ठीक है अब अच्छे से देख सकते हैं और यह आटोमेटिक रिकोरी में चला जा रहा है यह वही फोन है हमारा जो हमкое मार्क किये थे जोम कर गणे और आफ तो कई-कई-mOTL में रिजिस्टर रिमुवफ करने से हो जाता है, लेकिन हम ये इसके अंदर कोई भी register नहीं डालेंगे, लेकिन हम आपको ये solution भी नहीं बताएंगे, कि ये कैसे होता है, कि ये free में हम नहीं बता सकते किसी को भी, इसके लिए हमारे phone fix को आप join करो, हमसे इसका पुरा course कर सीख लो उसके बाद ही हम आपको यह सारे चीज़े बताते हैं हम आपको free में file देते हैं यह सारे tested वाले mmc change file, qcn file यह हमारे dumb file होते हैं तो यह सब हम आपको free में देते हैं कोई भी इसका charge नहीं लगाते हैं लेकिन यह हमारे student के लिए ही है तो मैं यहाँ पर वीडियो थोड़ा सा skip करूँगा क्योंकि आपको यह चीज़ें मैं नहीं बताऊँगा ठीक है इसके होने के बाद मैं आपको बताऊँगा क्या है यह तो यहाँ पर हमने उसका वो nv data का हमने काम कर लिया जो हमारे पास फाइल है हमने उसकी दाल दिये एक बार मैं फिर से आपको आउन करके दिखाता हूँ तो आप यहाँ पर देखेंगे अन्वी डाटा इस करप्टिट का इश्यू आता है या नहीं आता है तो हमने इसकी जो फाइल थी मोडिफिकेशन करने वाली फाइल उससे हमारा अन्वी डाटा का प्राब्लम सौल हो जाता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका पहले बार में आपका यहाँ पर रिकोरी में चला जाता है अन्वी डाटा इस करप्टेट शो करेगा अब बुलेंगे सर यह तो फाइल डालने के बाद क्यों हुआ लेकिन यहाँ पर पहले बार आपको शो करेगा नेक्स्ट आपको खली कुछी नहीं करना है रिबूट करना है रिबूट सिस्टम अब आपको चेक करना है देखेंगे नेक्स्ट यहाँ पर आपको वापस से रिकोरी में जा रहा है यहाँ हमारा फोन MIUI का सेकेंड लोगो आके फोन आन होता है हम यहाँ पर देखेंगे इसका मतलब यह है कि हमारा सेकेंड लोगो आने के बाद हमारा फोन ओन होने लगा है तो यह आप देख सकते हैं थे पहले नवी डाटा इस करप्टेड आ रहा था और मैंने उसके अंदर एक फाइल मोडिफिकेशन डाल के कर दिया हूँ उसके अंदर कोई भी रिजिस्टर मैं ने रिमूब नहीं किया ना कोई मोडिफिकेशन किया है रिजिस्टर में यहां विदाउट रिजिस्टर में हम यहां पर सिकुरिटी डियोल सिकुरिटी कर चुके हैं तो अब यहां पर हमारा सेकेंड लोगों आ गया है अब वेट करते हैं यहां पर फाइम नेट्स अपको वेट करना है क्योंके पूरा सेटप ऑन होने के लिए फर्स टाइम ऑन होने के लिए टाइम लेता है तो वेट करेंगे यहापे तो जैसे कि अभी भी ये सेकेंड लूगों पे है थोड़ा सा टाइब लेता है फर्स्ट हैं तो जैसे आप देख सकते हैं यहां पे हमारा वेलकम स्क्रिन के होम पे आ चुका है थोड़ा सा बूटिंग हो रहा है वेट करेंगे थोड़ा सा तो जैसे कि मेरा फोन अन हो चुका है कम्प्लिटली सेकेंड लोग आ गया था और अन्वी डाटा का जो करप्ट आ रहा था वो हमारा भी सॉल हो चुका है वह अब एरर नहीं आ रहा है तो वेट करते हैं यहां पे कि इसमें मनें वाकियु में दोनों सिकुरीटी रिपैर किये नहीं किये और EMMC भी बता देता हो कि बहुत सारी लोग सोचेंगे कि EMMC शायद दूसरी डाल दिये बता रहे कुछ और और रहे कुछ और दो जोड़े अज आ इसा भी नहीं है तो मैं आपको वह वहाँ पर केस मे बिना कोई इसके अंदर मोडिफिकेशन का मतलब जो के रिजिस्टर कोई रिजिस्टर निकालना नहीं है कोई मोडिफिकेशन करना नहीं है सिर्फ थोड़ा सा सिस्टेम हैस बिन रिस्टर गा जो इशू आता है उसके अंदर आपको थोड़ा सा काम करना रहता है सीपियो में तो वह एक अलग चीज है मोडिफिकेशन का लेकिन बाकी का जो भी हमारा प्रोसिस था वह हमने उसके अंदर कोई भी मोडिफिकेशन नहीं की है हमने नॉर्मली जैसे रिपेर करते वैसे ही उसके अंदर रिपेर किया हुआ तो वेट करते हैं यहां पर पूरा सेट अप कंप्लीट आने के बाद हमारा होम स्क्रीन हो जाएगा तो जैसे कि यहां पर यह हो चुका है हमारा यह भी कंप्लीट आप कि यहां पर आप देख सकते हमारी होम स्क्रीन आ है पहले तो में आपको बेस्बंट चेक करवाता हूँ बेस्बंट इसमें है या नहीं है चलो यहां पे आजाते हैं एंडुएड फोन और आल स्पेसिफिकेशन्स और यहां पर देख सकते बेस्बेंड वर्जन आपका शोग कर रहा है ठीक है एक बार सिकूर्टी भी में आपको शोग करवा देता हूँ अब देख सकते हैं यहां पर मेरा दोनों ने ट्रक दोनों यहां पर सिमा आ चुका है डिव आयमिय के साथ रिपेर किया हुआ है यहां पर अब देख सकते हैं तो मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूँ देखो जैसे कि मैंने यहां रिपेर किया है एक बार मैं आपको वही दिखा देता हूँ हमारा जो CPU और MMC जो था एक बार मैं आपको वही सेम बता देता हूँ आप देख सकते हैं यहां पर जूम करके थोड़ा सा जूम करो तो यहां सब्सक्राइब करा है इसके अंदर कोई भी चेंजिज नहीं है घीक है इसके इसके अंदर कोई भी चेंजिज नहीं है जो जो MMC हमने स्टार्टिंग में लगा थे वह MMC अभी भी इसमें लगा हुआ है और इसके अंदर मैंने सारे सुलूशन करा है जैसे कि सिस्टम हैस बिंडिस्टोड आ जाना और इसका एन्वी डाटा इस करॉप्टेट का भी प्रॉब्लम आ जाना तो यह सारा चीज हमने इसके फूरा नॉर्मल पूरा इक फोन की तरह बना दिये इसको अप किन देख सकते है स्ट्रेज भी इसका चारच उसट था मैं एक बहरा आपको स्ट्रेज भी डिखा देता हूं अबर कि विर यहाम पर स्ट्रेज में आकर दिखा देंगे भी स्ट्रीज तो यहां पर आप देख सकते हैं स्टोरेज 4GB RAM है ठीक है वही हमने जो RAM डाले थे और यहां पर 64GB का स्टोरेज भी शोग कर रहा है तो हमने यहां पर दोनों भी डाल दिये लेटस फाइल से भी फ्लैश कर दिये और यहां पर पुरा हमारे 7a का आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राब करें लाइक करें और वीडियो को शेर करें